जैसा कि आप लोगों ने टाइटल में पड़ा मैंने अपने रियन्मी के फोर को कनवर्ट करिया है गूगल पिक्सल फोर में एक सिंपल वालपेपर इंस्टॉल करके गईस बहुत यह आसान है और आप लोगों यह बहुत ही अच्छा लगए गया क्योंकि जो वालपेपर में आपको दिखाने वाला हूँ यह पिक्सल फोर से पोर्ट किया गया है जो आप किसी भी एंडोइट फोन में इंस्टॉल कर सकते हो आप लाइक कर सकते हो कैसे करना है कहां से डाउनलोड करना है जिनोंने पिक्सल फोर का वॉलपेपर जो है इसे पोर्ट किया है आपके डिवाइस के लिए यानि आपके अगर दूसरा लिंक देता हूं तो उस लिंक से अगर आप डाउनलोड करोगे तो यह वालपेपर आप आपके डिवाइस में इंस्टॉल नहीं होगा आपको यह जो wallpaper है यह दो आपको section में देखने को मिल जाएगा living universe and come alive ओके यह सारा जो आपको लिखा दिख रहा है यहाँ पे wallpaper यह सब आपको इस app के अंदर मिल जाएगा यह simple एक app है यहाँ पे आपको download link देखने को मिल जाएगा pixel wallpaper 19 अगर आप android 7 plus version में है तो आपको ऊपर वाला install करना है और अगर आप 8.1 plus में है तो यह नीचे वाला install करना है मैं आपको करीब से दिखा देता हूँ देख लो तो मैं जो अभी device यूज़ कर रहा हूँ यह है realme xt जिसमें है android 9 तो मुझे नीचे वाला यानी 8.1 plus वाला जो wallpaper collection है इसे install करना है ठीक है यह एक apk है मैं आपको apk भी दिखा देता हूँ और आपका device होना चाहिए arm 64 ओके arm 64 आपको दिख रहा हूँगा 32 bit वाले phone में यह काम नहीं करेगा इस यह है launcher launcher आप इसे install कर सकते हो चाहो तो rootless launcher या nova launcher भी try कर सकते हो वाथ new में जाने के बाद आपको नीचे एक launcher feed दिखेगा lawn feed install करने के लिए नीचे आपको link मिल जाएगा इस पर tap करने के बाद आप यहां से lawn feed भी install कर लेना download lawn feed ओके इससे install कर लेने के बाद आप google feed जो है यह use कर सकते हो इसे removal कर सकते हो launcher के अंदर आपको यह settings देखने को मिल जाएगा आप 3rd party icon pack इसमें try कर सकते हो customize कर सकते हो पूरी तरीके से dark mode light mode theme सब कुछ आपको इस launcher में देखने को मिल जाएगा dog को hide कर सकते हो status bar को hide कर सकते हो बहुत सारा इसमें आपको feature देखने को मिल जाएगा and double tap to sleep भी काम करता है इस launcher के साथ Google app on left okay इसे आप enable कर देना यह आपको देखने को मिल जाएगा integration में double tap to sleep and उपर आपको दिख रहोगा arriving early यह मेरा flip card से कोई parcel आने वाला है उसके बारे में काफी अच्छा लगेगा यह launcher यूज़ करने में and आपका जो look है phone का यह भी काफी must लगेगा realme xt वैसे भी काफी must phone है यह से और भी must बना देता है एक और चीज़ बता दूँ यह जो मैंने launcher आपको दिखा या icon pack दिखा रहो यह सारी चीज़े optional है आप simple एक wallpaper भी install कर सकते हो लेकिन आपको इतना मज़ा नहीं आएगा अगर आप nova launcher या जो launcher मैंने बताया या फिर rootless launcher ट्राइ करो और उसके साथ यह wallpaper सेट कर लो तो आपको ज्यादा बहतर experience मिलेगा ज्यादा अच्छा दिखेगा आपका device लेकिन यह optional है तो दिख रहोगा गाई पिक्सल वाल पेपर आपको एंड में दिख रहोगा पांडे.apk मैं इस पर टैप करता हूँ और अब आप देख सकते हो मैं इसे install कर सकता हूँ पिक्सल वाल पेपर 90 मुझे कुछ भी अपने डिवाइस में एक्स्टा करने की ज़रुत नहीं है किसी तरह का modification कुछ करना नहीं है सिंपल एक एक ए लेकिन यह आप install नहीं कर सकते यह सिर्फ यहां तक मुझे लगता है android 10-based phone में ही आप install कर सकते हो गईस यह वाल पेपर एक सिंपल वाल पेपर नहीं है आप इसे modify कर सकते हो इसे बहुत अलग अलग तरीके से customize कर सकते हो मैंने कुछ वीडियो में देखा है तो उस वाल पेप आप बाइप बाइप गूगल ओके प्ले स्टोल में आपको मिल जाएगा उसका ओलडर वर्जन लेकिन जो लेटिस्ट वर्जन है यह भी android 10-based phone में ही install कर सकते हो ओलडर में नहीं जैसा कि आप देख रहे हो android 9-based phone में मैं इसे install नहीं कर पा रहा हूं तो वैस यह है अपना प अप्लाई नहीं कर सकते हैं और इसमें आपको पूराना करेक्शन भी देखने को मिल जाएगा गूगल वाल पेपर का और यह रहा है लेटिस्ट वाला आइकन पैक के लिए मैंने पिक्सल पाई आइकन पैक फ्री है यह इसे अपलाई किया है आप देख सकते हो आइकन पैक भी काफी मस्त लग रहा है तो अभी मेरा फोन जो है बिलकुल परफेक्ट दिख रहा है मुझे काफी अच्छा लगर अपना फोन देखने में आपको भ लोग तो एक बार जरूर रहे करना लिंक में नीचे डिस्क्रप्शन में दे दिया है लाइक का बटन दबाना मत भूलना थैंक्यू वेरे मच